हाई, आप संजय, आप से यूटूब चानल लानवीच संजय, तोड़े आप स्टोरी अश्टोलोजिस दे, इसके पहले हमने स्टोरी का एक एक पार्ट लेकर ऐसे तीन पार्ट बनाए है, आज हम लास्ट पार्ट जो है वहाँ अभी पढ़ते है, अश्टोलोजिस दे, पार् गुरु नायक, you know my name, the other said, taken aback, जब एस्टोलोजर ने उसको उसका नाम बताया, तब वह बुला, कि आपको मेरा नाम भी पता है, वह एकदम सर्प्राइज हो गया था, As I know all other things, गुरु नायक, listen carefully to what I have to say, जैसे मुझे पूरी चीज़े जो है, all other things, याने पूरी चीज़े आपके बारे में जैसी पता है, वैसा ही इसके बाद जो भी मैं कहने जा रहा हू, वह भी चीज़े आप धान से सुने, Your village is two days journey due north of this town, take the next train and be gone, astrologer ने गुरु नायक को बताया, आपका जो गाव है, वह इतना दूर है कि जहाँ पहुचने को दो दिन का सफर करना पड़ता है, तो आप next train पकड़ो और जल्दी गाव निकल जाओ, यहां रुकना नहीं है, I see once again great danger to your life if you go from home, अगर आप घर से कहीं भी निकल जाते हो, फीर से एक संकट दिख रहा है, डेंजर दिख रहा है, He took out a pinch of sacred ash and held it to him, rub it on your forehead and go home, never travel southward again and you will live to be a hundred, एस्ट्रोलोजर ने sacred ash यानि जो वीबूती जो होती है, वह निकाली, उसके हाथ में थमा दी और उसको बोला कि यहां आपके forehead पे लगा लो और यहां से घर चले जाओ, इसके बाद दक्षिन की दिशा में कभी भी सफर मत करना, आप सव साल जीओगे, यहां उसको एस्ट्रोलोजर ने बताया, वाइ शुड़ आई लीव होम अगेन, दा अधर सेड रिफ्लेक्टिवली, गुरु नायक जो था, उसने बोला कि मैं अभी घर क्यों छोडूँगा, मैं सिर्फ अभी यहां से दूर जाने वाला था, उसको डूड़ने वाला था, अगर मैं उसको मिला होता, तो उसकी लाइफ मैं खतम कर देता, उसने उसका जो सीर है, वा खेद पूरवक ऐसा हिलाया, वो मेरे हाथ से छूड़ गया, लेकिन कम से कम वो मर गया, जिसके वो लायक था, येस, said the astrologer, he was crushed under a lorry, the other looked gratified to hear it, astrologer ने बोला कि हाँ वो मर गया, लॉरी के नीचे आकर वो crush हो गया, यहाँ सुनकर गुरु नायक को बहुत खुशी हुई, और वो ग्रैटिफाइड, ग्रैटिफाइड का मिनिंग है, प्लीज साटिस्पाइड, दा प्लेस वोज डेजर्टेड बाइद टाइम, बहुत देर होने के वज़े से वह जगा ऐसी वीरान हो गए थी, डेजर्टेड हो गए थी, वहाँ कोई भी नहीं था, और एस्ट्रोलाजर ने उसके सारे आर्टिकल्स उठाए और बैग में डाल दिये, जो ग्रीन शाफ्ट का वहाँ थोड़ा सा जाला जो आ रहा था तो वहाँ भी अभी गायफ हो गया था, उस जगा में कम्प्लीट डार्कनेस और साइलेंस यही था, वहाँ से ग्रीन शाफ्ट जो है वहाँ भी निकल गया था, जो स्ट्रेंजर है जिसका नाम था गुरु नायक वहाँ भी अस्ट्रोलोजर को कॉईन दे कर वहां से रात में ही निकल गया था, इट वस नेरली मिदनाइट विन अस्ट्रोलोजर रीच्ट होम, तो एस्ट्रोलाजर को घर पहुचने के लिए रात के बारा बच गयते मिडनाइट वह समय हो गया था उसकी वाइफ जो है वह दर्वाजे के चौकट पर उसकी राह देख रही थी जैसे ही एस्ट्रोलाजर घर पहुचा उसकी पीवी ने उसको पूचा कि इतनी देर कैसी हुई शी डिमांडेड एक्स्प्लेनेशन एस्ट्रोलाजर ने क्या किया कि या स्ट्रेंजर ने याने गुरु नायक ने जो पैसे दिये थे वो आप पूरे के पूरे उसके आंके उपर फेक दिया और बोला कि आप इसको गीन लो यहां हमें एक विक्ती ने दीवे है 12 and a half anach शी सेड काउंटिंग शी वाज ओर ज्वाइड आई कन बाई सम जैगरी और कोकोनट तुमारो तो उसके बीवी ने वा कोईन गिने 12 and a half anach वा कितने थे 12 and a half anach तो इतने सारे कोईन गिन कर वा बहुत खूश हो गई थी और उसने बोला कि मैं अभी जैगरी जैगरी याने गुड और कोकोनट खरीद कर ला सकती हो उनकी एक बेटी थी एस्ट्रोलाजर के बीवी ने सोचा कि उसके बेटी के लिए जो बहुत दीन से कुछ तो भी स्वीट बनाने के लिए बोल रही थी तो उसके लिए मैं कल कुछ स्वीट्स बनाऊंगी यहां उसने ठैराया था और वो बुली के आप वरीड लग रहे हो वट इस रॉंग क्या बात है तो एस्ट्रोलाजर बुला नथिंग आफ्टर डिनर सिटिंग उन दप्यॉल यह टोल हर डू यू नो अग्रेट लोड इस गॉन फ्रॉम में टुड़े प्यॉल मेंस अस्ट्रिंग कॉट खटिया तो डिनर के बाद खटिया पर वो लेटा हुआ था और उस समय उसने उसके बीवी को बोला कि आज मेरे दिल पर का बहुत बड़ा बोज जो है वह हलका हो गया इतने सारे साल मैं यही सोच रह था कि मेरे हाथ से खून हो चुका है और वही कारण था कि गाव में मेरे हाथ से किसी का खून हो गया था जिसके वज़े से मैं गाव छोड़ कर भागा था यहाँ पर आया यहाँ पर सेटल हुआ आपसे शादी की लेकिन आज वह वेक्ति हमें दिखा तो वह जिन्दा है इसलिए हमारे दिल पर का जो बोज था वह पूरा हलका हो गया उसने जोर से सास छोड़ते हुए बोला तो वो बोला कि येस मैंने उसको मारने की कोशिश की थी जब मैं एक नासमझ लड़का था यंग्स्टर था एक दीन हम बहुत दारू पिये जुवा खेले और उसी दीन हमने जगडा भी किया उसमें वह सारी चीज़े हो गई वह यानिंग करते हुए बोला कि अभी सोने का समय हो गया है और वह पियाल के उपर वह स्ट्रिंग कोट के उपर वह लेट गया इस तरह से यह स्टोरी में सस्पेंस था गुरु नाईप को किसने मारा था एस्ट्रोलोजर ने अब उसके हाथ से वह क्राइम होने के वज़े से एस्ट्रोलोजर जो है वह गाव छोड़ कर इदर आया था और सेटल हो गया था तो यही यह स्टोरी थी यह स्टोरी आपको कैसे लगी यह आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे यानि हमें भी पता चले कि किस तरह से हम काम कर रहे हैं और आपको अगर वीडियोज पसंद आए होंगे तो आप चैनल को सबस्क्राइब करें थैंक यू